यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग, welcome back to another video. तो गाइस आज हम लोग एक नया गेम ट्राई कर रहे हैं जिसका नाम है supermarket simulator. वैसे गाइस आपको मैं बता दूं कि ये गेम बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है और यहाँ पर ये देखो यार कितना शानदार सीन लग रहा है भाई, कितनी ऊंची ऊंची बिल्डिंग है। और गाइस सामने आपको जो बिल्डिंग दिख रही है ना, यही हमारा supermarket है। चलो गाइस अपनी शॉप के अंदर चलते हैं। तो गाइस अभी तो हमारी दुकान काफी खाली है और मेरा सामने पीसी है और ये मेरा कैश काउंटर है। यहीं से हम लोग अपने कस्टमर के पैसे वैसे काटेंगे, लेकिन उससे पहले यार हमको सामान बेचना पड़ेगा। तो सामान खरीदने के लिए हमको सबसे पहले अपने लैपटॉप मतलब कि ये पीसी में जाना है और यहाँ से ऑर्डर करना है। और ऑर्डर करने के लिए गाइस हमारे पास में सिर्फ सौ डॉलर यार, हमें सौ डॉलर की ही यहाँ पर शॉपिंग करनी है। तो सबसे पहले मैं खरीद लेता हूँ अंडे खरीद लेता हूँ और आटा खरीद लेता हूँ और साथ में गाइस ब्रेड के पैकेट भी खरीद लेता हूँ। ओके तो चलो इनका अपन पेमेंट कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं परचेस पे क्लिक कर देता हूँ और मेरे जो ऑर्डर है वो बाहर की तरफ आ चुके हैं। तो चलो गाइस बाहर चलते हैं और अपने जो ऑर्डर अपन ने जो करे थे गाइस, ये देखो इतनी जल्दी आ भी गया भाई। ओके तो ये हमारा ब्रेड है, तो ब्रेड को मैं यहाँ पर जमा देता हूँ। वेट गाइस यहाँ पर जमा देते हैं हम लोग एक एक करके सभी के सारे के सारे ब्रेड को जमा देते हैं। और मेरे हाथ में जो खाली डब्बा है ना, इसको मैं डस्टबिन के अंदर फेंक देता हूँ, क्योंकि यार गंदगी नहीं करना चाहिए, क्योंकि गंदगी करने से लक्ष्मी माता नहीं आती है। ओके तो मेरे पास में एक और ब्रेड का जो है, तो मैं इसको भी धीरे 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 सारे के सारे जमा देता हूँ और फिर से इस डब्बे को मैं वापिस से कचरे के डब्बे में फेंक देता हूँ। अब मेरे पास में गाइस दो पार्सल है और इसमें है हमारा आटा। तो आटे को हम लोग यहाँ पर पूरे आटे को यहीं पर ही जमा देते हैं एक ही जगह पर। और अब हमारे पास में एक लास्ट पार्सल बच रहा है जिसके अंदर अंडे हैं, तो हम लोग आटे के बगल में अंडे को भी अच्छी तरीके से जमा देते हैं ताकि हमारे कस्टमर को यार तकलीफ नहीं होना चाहिए। सामान तो हम लोगों ने जमा दिया, लेकिन अब बारी आती है इन सभी की प्राइस सेटिंग की। तो सबसे पहले हम लोग ब्रेड का प्राइस सेट करेंगे। तो गाइस ये हमको शायद पड़ा था जीरो पॉइंट नाइन नाइन का और हम लोग इसको बेचेंगे दो डॉलर में, तो इससे हमारा सीधा प्रॉफिट होगा शायद से वन डॉलर का हो सकता है शायद से। यस गाइस वन डॉलर का होगा। अब हम लोग भाई आटे का कर देते हैं। तो आटे को यार मैं जैसा सोच रहा हूँ सात रुपये में बेचते हैं गाइस, सात रुपये बहुत ही बढ़िया रहेगा। इसके बाद में गाइस लास्ट बचता है हमारा अंडे, और अंडे शायद हमको one point forty five dollar का एक पड़ा है, तो हम लोग इसको बेचेंगे टू पॉइंट फिफ्टी डॉलर का बेचेंगे। तो गाइस टू पॉइंट फिफ्टी डॉलर हम इसकी प्राइस को सेट कर देते हैं। तो गाइस सामान हमने रख दिया है, उनकी प्राइस हमने सेट कर दी है। अब हम लोग चलते हैं बाहर और अपनी दुकान को ओपन कर देते हैं। और ओपन कहाँ से होती है, ये बाहर से होती है गाइस। हाँ ये देखो क्लोज है, तो इसको अपन ओपन कर देते हैं। और गाइस अपने काउंटर पे खड़े हो जाते हैं यार। और ये देखो हमारा पहला कस्टमर आ चुका है और पता नहीं गाइस ये क्या लेगा, लेकिन इसने दो ब्रेड के पैकेट उठाए हैं और ये मेरे पास आ चुका है इनका पेमेंट कराने के लिए। तो सबसे पहले गाइस हमको ब्रेड को स्कैन करना है, एक को करा दूसरे को करा, इससे पैसे ली, पाँच रुपये दी, चार का सामान लिया, एक रुपये इसको वापस करके चल बेटा निकल यहाँ से। अब देखते गए हमारा दूसरा कस्टमर यहाँ पर कौन होता है। वैसे यार बहुत देर हो गई यार कस्टमर नहीं आया है, क्या करेगा इस बाहर जाके देख के आते हैं यार, बुला के आते हैं यार, सबको बुला के लेके आता हूँ, रुको अभी। अरे आ जाओ अभी आ जाओ, नई दुकान है, नया ऑफर है, आइए दीदी अंदर जाइए सामान लीजिए। और ये बुड्ढा कहाँ गायब हो गया, भैंस की आँख भूत है क्या ये? ओके हमारी दीदी अंदर गई, दीदी कितनी शानदार लग रही गाइस। चलो गाइस दीदी का पेमेंट कर देते हैं। वैसे दीदी आपको जरूरत आने की नहीं थी यार, मैं खुद आपके घर आया था देने के लिए।
एक चार दूँगी ना पैसे काट जल्दी।
अरे दीदी भड़क गई यार, जल्दी से पैसे काट लेता हूँ। लाओ दीदी पैसे दे दो। पैसे दीदी का कितना हुआ है, कितना हुआ ये बीस रुपए का, बीस दिए हैं, सोलह का सामान चार रुपये वापिस दे, चल निकल यहाँ से दीदी। गाइस मुझे लग रहा है भाई किसी दिन गंदा मार खाऊंगा यार, मैं फ्लर्ट करने के आया था भाई, मुझे गंदा पिटवाएगी। और अंकल जी आ चुके गाइस, अंकल को आंटी ने भेजा होगा आटा लेने के लिए, मुझे ऐसा लग रहा है। यस गाइस अंकल ने तो आटा ले लिया, आटे का पैसा ले लेते हैं। आठ रुपये अंकल जी ने दिए, सात रुपये का सामान लिया है, एक रुपये इनको हम वापिस कर देते हैं। जाओ अंकल जी घर जाओ, आंटी की गोदी में सोना। अबे यार ये अंकल तो फिर से आ गया भाई, इसने मेरी बात तो नहीं सुन ली भाई, बहुत गंदा मारेगा बुड्ढा मेरे को। वैसे यार ये लेने क्या आया भाई, अंडे ले लिए इसने, और क्या अंडे ही लिए ना बस। हाँ भाई तो अंडे के दो पैकेट ले लिए अंकल ने, पैसे दिए, हाँ पैसे काट लेते अंकल के, सौ रुपये दिए, सौ रुपये दिए, पाँच रुपये के सौ रुपये दिए भाई, पंचानवे रुपये इसको वापस देना है। अंकल क्या भाई नशा वशा करके आया क्या, अंडे इसलिए लेके जा रहा है भाई, ये दारू के साथ पिएगा ये। अरे मतलब अंडे को खाएगा यार, क्या तुम लोग भी समझते नहीं हो यार। वैसे गाइस लाइक करो यार, अगर अभी तक नहीं कराया तो जल्दी से लाइक कर दो। और भाई अंकल जी का लड़का आ चुका है सूट वूट पहन के, पता नहीं गाइस ये भी पता नहीं क्या ही चीज़ लेगा यार। पहले देखते हैं गाइस, अंडे ले लिए हैं इसने, आटा ले लिया, दो पैकेट आटे का ले लिया है। और देखते हैं भाई क्या बिल रहेगा इसका। तो इसने भाई काफ़ी अच्छा सामान ले लिया वैसे तो, आटा ले लिया, ये सब करके इसका पेमेंट बना है बीस रुपये, सोलह का सामान लिया है, कितने देना है इसको, तीन दशमलव पचास रुपये देना है इसको। भैंस की आँख पचास पैसे की कौन सी चीज़ है यार, ये काफ़ी ज़्यादा बेकार लगता है ये सेंट में बिजनेस करना। वैसे गाइस हमारा अगला कस्टमर आ चुका नहीं चुकी है यार, ये तो लड़की है और ये कितनी काली है भाई, कल्ली कलोटी कहीं की। चलो देखते हैं इसका क्या पेमेंट बनेगा। तो भाई इसने आटा लिया है और अंडे लिए हैं, इनका पेमेंट ले लेते हैं। इसने मेरे को दिए हैं पचास रुपये और इसका बिल बना है सोलह पॉइंट फिफ्टी डॉलर का। तो इसको वापस से हम लोग पैसे कर देते हैं। एंड गाइस मैंने इसको ज़्यादा पैसे दे दिए यार, तो मुझे फिर से पाँच रुपये लेने पड़ेंगे। एंड मुझे thirty three point fifty dollar इसको देना है, तो ये पचास सेंट में लगा के इसको बड़ा चल घर निकल। वैसे यार अब तक हमने सामान तो बहुत सारा बेच दिया है, तो स्टॉक में कमी तो हो गई होगी, एक बार चेक करके आता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आटा नहीं है, तो मैं गाइस फिर से यार आटा खरीद लेता हूँ यार, क्योंकि कस्टमर को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं आटा खरीद लेता हूँ और इसका पेमेंट भी मैं अंदर जाके कर देता हूँ। वैसे यार मैं सोच रहा हूँ कुछ और खरीद लूँ, रहने दो यार आटा ही खरीद लेते हैं। और भाई अब मेरे को बाहर जाना है, जो मेरा आटा आया होगा ना उसको मैं यहाँ पर जमा देता हूँ। वैसे कस्टमर आए इसको भी मैं पैसे वैसे कर देता हूँ। एंड इसका पेमेंट हुआ है फिफ्टी और नौ रुपये का सामान लिया है, पचास इसने दिए हैं, इसको देना है हम लोगों को इक्कीस रुपये। चल बेटा तू भी घर जा, मैं बाहर जो मेरा सामान रखा है ना उसको मैं जमा देता हूँ। तो गाइस आटे को मैं आटे की जगह पर ही जमा देता हूँ, लेकिन गलती से यार मेरे से नीचे जम जाता है, तो वैसे कोई दिक्कत नहीं गाइस, ये तो अपनी दुकान के अंदर ही। और ये जो डब्बे को मैं डस्टबिन में डाल देता हूँ, हमारे कस्टमर खड़ा है, इनका भी पेमेंट कर देते हैं। तो इन्होंने गाइस अंडे लिए हैं और अंडे के साथ में इन्होंने तीन रुपये दिए हैं और टू पॉइंट फिफ्टीन का बिल हुआ है, तो पचास सेंट हम इनको दे देते हैं वापस। और साथ में गाइस हमारे पास में एक और कस्टमर आ चुका है, पता नहीं गाइस कितने का सामान लेगा, लेकिन यार जो भी आ रहा है ना गाइस एक एक दो दो तीन तीन चार चार डॉलर का ही सामान ले रहा है गाइस, कोई सौ दो सौ डॉलर का लो यार तो काफ़ी अच्छा पेमेंट बनेगा। लग रहा भाई इसने लिया गाइस, काफ़ी तगड़ा सामान लिया इसने। कितने का दिया गाइस, पचास रुपये दिए हैं इन, और छब्बीस का सामान लिया है, ट्वेंटी फोर डॉलर इनको देना है। जा बड़ा घर जा, रोटी बना के सो।
ओ, कम दे दिया क्या? अबे भाई गलती से ज़्यादा दे दिया था मैंने, सॉरी यार। भाई अगर ऐसी मस्ती मजाक चलती रही ना गाइस तो ये धंधा बंद करके मेरे को भीख मांगना पड़ेगा, मुझे ऐसा लग रहा है। वैसे गाइस मेरे पास में सेवेंटी टू डॉलर है और मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ से कुछ सामान ले लूँ। शायद से यार मुझे ना यार ये मेरे पास ये नहीं है, ये चोकोपिक, तो मैं इसको एक तो चोकोपिक ले लेता हूँ और एक ब्रेड का पैकेट ले लेता हूँ। और ये देखो गाइस इतनी जल्दी हमारे पार्सल आ चुके हैं। तो ये हमारा है ब्रेड के पैकेट, तो ब्रेड के पैकेट को मैं यहाँ पर ही जमा देता हूँ। एंड गाइस सारे के सारे जमाने के बाद में अब बचता है हमारा एक और चोकोपिक वाला। तो चोकोपिक को गाइस मैं यहाँ पर जमा देता हूँ नीचे की साइड में, सबसे नीचे इन सभी को मैं जमा देता हूँ और इस डब्बे को बाहर फेंक के आ जाता हूँ। वैसे यार काउंटर के पास में काफी लंबी लाइन लग चुकी है तो इनका पेमेंट मैं कर देता हूँ। लेकिन वेट यार मैंने चोकोपिक का पेमेंट सेट नहीं करा गाइस, उसका पेमेंट करना पड़ेगा वरना मैं नुकसान में बेच दूंगा। तो ये हमको पड़ा है three point nine nine dollar का, तो मैं इसको छः डॉलर में बेचूंगा भाई। छः डॉलर इसकी काफ़ी अच्छी कीमत है, तो छः डॉलर में हम इसको बेचेंगे और दो डॉलर का इससे फायदा कमाएंगे। चलो गाइस इन सभी का बिलिंग कर देते हैं इन सभी की। तो गाइस लाओ भाई मैडम पैसे तो जल्दी से पूरे पैसे इन्होंने दिए बराबर, तो इनको यस करके भगा देते हैं। लाओ आंटी आप भी पैसे तो कल्ली कलोटी, आप भी, आपने भी पूरे बराबर पैसे दिए, आप भी पूरे पैसे तो आटा ले लिया दीदी ने और इनने आठ रुपये दी, सात का सामान लिया, एक रुपये तू घर निकाल, चाल बड़ी तू भी पैसे दे, इन्हें बराबर पैसे तू घर निकाल, बड़ी काली गलोटी फिर से आ गई है गाय चीज़ का पेमेंट नहीं बराबर पैसे दे, चल तू भी घर निकाल। भाई ये मैं कैसी कमेंट्री कर रहा हूँ यार, पागल हो ऐसी केर गई छोड़ो यार, सामान ले लेते हैं यहाँ से कुछ कुछ। वैसे यार आटा हमारा काफी बढ़िया बिका है, तो मैं सोच रहा हूँ आटा खरीद लेते हैं। ओके गाइस आटा हमारा आ चुका है और शाम भी काफी हो चुकी है, दुकान बंद करने का टाइम होने वाला है, तो जल्दी से मैं आटे को यहाँ पर जमा देता हूँ। और अभी थोड़े थोड़े हमारे कस्टमर्स भी आने वाले, तो इस डब्बे को मैं फेंक देता हूँ जल्दी से, भाई फेंका जा। ओके गाइस हमारे एक कस्टमर यहाँ पर खड़ा है जो कि सामान लेने वाला है। लाइट चालू कर देता हूँ भाई, काफ़ी अंधेरा हो चुका है। और कस्टमर ने भी अपनी शॉपिंग कर ली है। चलो इसका पेमेंट भी जल्दी पल्ली से कर देते हैं। ओके गाइस तो कितना हुआ है इनका पूरा बराबर पैसे दिए। जाइए भैया घर जाइए, आप अच्छे से खाइए। वैसे गाइस अभी मैं सोच रहा हूँ कि पच्चीस डॉलर यार कुछ अगर खरीदने का होगा तो खरीद लेते हैं, लेकिन यार पहले यहाँ पर ये फर्नीचर का ऑप्शन है, इसको हम लोग चेक कर लेते हैं यार। तो भाई ठीक है भाई, फ्रिज व्रिज वगैरह सारी चीज़ें हैं। और क्या सामान खरीदूँ यार भाई कि पच्चीस डॉलर में क्या आ सकता है यार, कुछ भी नहीं आ सकता। वैसे वेट यार कस्टमर आ चुका है, इनका पेमेंट कर देते हैं। ओके गाइस सबसे पहले पेमेंट ले लेते हैं और इनको हमको देना है एक डॉलर रुपए। चलो गाइस निकलो यहाँ से, चलो भगो यहाँ से। और गाइस अभी हमारे पास में थर्टी वन डॉलर हो चुके हैं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि थर्टी वन डॉलर में कुछ तो आ सकता है। क्या खरीदूँ क्या खरीदूँ यार, कुछ समझ में नहीं आ रहा है यार। और फर्नीचर में भाई कुछ भी नहीं आ सकता, फर्नीचर में बीस रुपये में बस लाइट ही आ सकती है, तो लाइट का क्या ही करेंगे अपन, काफ़ी अच्छी लाइट है अभी। आ, क्या करेगा इस रहने देते हैं मेरे हिसाब से तो छोड़ देते हैं यार। ओके लीव इट करते हैं भाई, कुछ नहीं ले रहा है हम लोग। और यार ये कस्टमर भी आ चुका है, तो इसका भी अपन लोग बिलिंग कर देते हैं, भाई की बिलिंग कर देते हैं। इन्होंने कितने रुपए दिए हैं, इनको बराबर पैसे दिए, तो भाई तुम लोग जाओ यहाँ से। मतलब भाई अंडा का कुछ कह के गया यार, वो अंडे का कुछ कह के गए शायद से गए अंडे यहाँ पर ख़त्म हो चुके हैं। तो मैं सोच रहा हूँ अंडे ले लूँ क्या यार, अंडे ले लेना चाहिए मुझे हिसाब से तो। वैसे यार एक मिनट के बाद में तो अपनी दुकान बंद होने वाली, तो अभी हम मैं सोच रहा हूँ यार कि कल ही ले लेंगे यार अंडे वंडे, छोड़ो गाइस चलो। और यार कैश काउंटर पर कस्टमर भी खड़ा है, तो पहले भाई का पेमेंट वगैरह कर देते। भाई नहीं ये तो बहन है यार, कल्ली कलोटी फिर आ गई है। चलो गाइस पैसे दे दो बहन जी, वो इन्होंने बराबर पैसे दिए, चलो जाओ आप लोग। और सामने सर पुतिन साहब आ गए हैं भाई, पुतिन साहब आ गए ये।
इनको कितने रुपए देना है हमको? एक डॉलर देना है। चलो एक और आ गई हमारी कस्टमर कल्ली कलोटी फिर आ गई है। इसको हमको देना है, कितना देना है? ये चौदह डॉलर हम लोगों को इसको देना है गाइस। ओके गाइस, चलो गाइस नौ बज चुकी है और आई थिंक कि ये हमारी लास्ट कस्टमर है। तो जल्दी से इसका भी पेमेंट वगैरह कर देते हैं। और मैं सोच रहा हूँ गाइस इससे थोड़े से पैसे चोरी किए जाए, क्योंकि इसको हम एक रुपये देंगे और वापस से ले लेंगे। ऐसा हो सकता है क्या? नहीं यार, ऐसा नहीं हो सकता। तो चलो गाइस आज का दिन यहीं पर ही समाप्त करते हैं। वैसे यार ये कस्टमर जाता किधर यार, इसके पीछे पीछे जाता हूँ भाई, कहीं तो जाते होंगे यार ये, क्योंकि आते तो है लेकिन ये जाते कहाँ पे हमको ये भी पता होना चाहिए। इतनी रात में गाइस मेरी जिम्मेदारी है कि मैं अपने कस्टमर को उनके घर तक छोड़ कर आऊँ। नौ, रात की नौ बज रही है गाइस। और यार ये तो सीधा जा रही है भाई, लगता है सामने जो घर है ना यही इसका घर है गाइस। ओके देखते हैं घर के अंदर कैसे जाती है। ओ अबे भाई ये तो भूत नहीं है भाई, भागो भागो अपनी दुकान पे चलते हैं गाइस और आज का दिन खत्म करते हैं भाई, वरना ये तो लफड़े हो जाएंगे यार। ये तो भूत नहीं निकली इसकी ऐसी की तैसी इसकी। चलो गाइस आज देखते हैं हम लोगों ने कितना नुकसान खाया है और कितना प्रॉफिट खाया है। तो गाइस हम लोगों ने इन्वेस्ट करा है 235 और हमारी इनकम हुई है 225। इसका मतलब है कि माइनस दस डॉलर गए हमारे। भाई मैं तो टूट गया भाई, मैंने इतनी मेहनत करी और फिर भी यार मेरे को दस डॉलर का नुकसान हो गया इसकी ऐसी की तैसी इसकी। खैर कोई बात नहीं गाइस, नेक्स्ट डे हम काफी अच्छा प्रॉफिट कर लेंगे। वैसे गाइस आपको अगर वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से आप लोग लाइक कर दो, और अगर आप लोग चाहते हो कि मैं इसका पार्ट टू भी बनाऊं तो आप लोग comment में पार्ट टू जरूर से टाइप कर देना। ठीक है गाइस, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all.